हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको Co ord set के अपर की Stitching करना बताऊंगी। इसकी cutting की वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है, अगर आपने नहीं देखी है तो जल्दी से जाके पहले वो देख लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैंने दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इसकी Stitching करना। तो यहाँ पे मैंने सारे पार्ट्स की cutting कर ली है। देखिए, ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है और ये हमारा बैक पार्ट है, ये हमारे स्लीव्स हैं और ये हमारे कफ हैं जो हमारे स्लीव्स के नीचे लगेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने अपना फ्रंट वाला पार्ट रखा है। देखिए, फ्रंट पार्ट के नेक की जो डीपनेस मैंने ली थी वो मैंने यहाँ पे ली थी ढाई इंच। ये देख सकते हैं आप, इसकी मैंने जो डीपनेस ली है अभी यहाँ पे ढाई इंच ली है। तो टोटल जो नेक की डीपनेस मुझे चाहिए वो सात इंच चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक पीस कट किया हुआ है। देखिए, छः इंच इसकी लंबाई मैंने ली है, तीन इंच चौड़ा मैंने फ्यूजिंग पेपर इस कपड़े के ऊपर चिपकाया हुआ है और साइड से हाफ हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया हुआ है। ये देखिए, और इसके मिड पॉइंट पे यहाँ पे मैंने कट भी लगाया है। और सेम इसी तरह से हम इसके नीचे भी यहाँ पे देखिए, इसके बॉटम पार्ट पे भी यहाँ पे मिड पॉइंट पे कट लगाएंगे। यहाँ पे मैंने एक निशान लगा दिया है। अब हमें इसे इस तरह से एक फोल्ड करना है। ये देखिए, इस तरह से हम इसे एक फोल्ड करेंगे और जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसके बिल्कुल मिड पॉइंट पे इसे हमें लगाना है। तो यहाँ पे देखिए, ये हमारा हाफ इंच तो ऊपर चले जाएगा इसमें, तो इसीलिए हम ऊपर से इसमें हाफ इंच पे एक निशान लगा के इसे स्ट्रेट लाइन से यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे। ये हमारा ऊपर चले जाएगा नेक में। और अब हम इस लाइन से नीचे को नेक की डीपनेस के लिए निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे जितना भी डीप आपको वी चाहिए आगे से आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैं यहाँ पे साढ़े चार इंच ले रही हूँ और यहाँ पे साढ़े चार इंच पे इस तरह से निशान लगाना है। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से आगे को हम पॉइंट टू फाइव इंच पे एक निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और इस निशान को यहाँ पे जो हमने साढ़े चार इंच पे निशान लगाया है इस लाइन से मिलाते हुए इसे हमें इस तरह से वी शेप में मिला लेना है। ये देखिए, और सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी हम इसे वी शेप में ही मिला लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने इसे मिला दिया है। अब सेम इसी तरह से यहाँ पे दूसरी साइड से भी हमें इसे इस तरह से मिला लेना है। तो यहाँ पे हमारा ये वी शेप बन के आ गया है। देखिए, इसे हम, मैं इसे आपको ओपन करके दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे हमारा वी शेप बन के आ गया है। अब सेम इसी के ऊपर हमें यहाँ पे सिलाई रखनी है। तो वो किस तरह से रखनी है वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, यहाँ पे पहले जो साइड से हमारा फैब्रिक है हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है, इसे भी हम फोल्ड करेंगे दोनों साइड के। और यहाँ पे नीचे से भी हमें हाफ इंच फोल्ड करके इसमें पूरे में आयन कर लेना है। तो अभी देखो, यहाँ पे मैंने अपना फ्रंट वाला पार्ट रख लिया है। नेक की डीपनेस मैंने किस तरह से ली है वो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे देखिए, ढाई इंच मैंने अभी इसमें नेक की डीपनेस ली हुई है, जो कि मैंने ढाई इंच ऊपर से कट कर लिया है। ये देखिए, मैंने cutting वाले पार्ट में आपको दिखा दिया था। ढाई इंच मैंने इसकी नेक की डीपनेस ली थी। टोटल नेक की डीपनेस मुझे चाहिए सात इंच। तो यहाँ पे मैं पहले सात इंच पे एक निशान लगाऊंगी। तो सात इंच में से हम ढाई इंच माइनस करेंगे तो आएगा साढ़े चार इंच। तो साढ़े चार इंच का ही मैंने वहाँ पे एक पीस कट किया हुआ है, जो मैंने अभी आपको दिखाया था। तो यहाँ पे मैंने सात इंच पे निशान लगा दिया। देखिए, तो ये अब यहाँ पे इसके मिड पॉइंट पे भी हमें एक कट लगा लेना है। तो देखिए अब यहाँ पे जो हमने ये पीस रेडी किया है इसे हमें अपने नेक में लगाना है। तो चलिए इसे हम लगा लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने टॉप वाले पार्ट को इस तरह से अपनी साइड को इस तरह से ओपन करके रख लूँगी। ये राइट साइड है कपड़े की और ये कपड़े की रॉन्ग साइड है। तो कपड़े की राइट साइड के ऊपर ही हमें यहाँ पे अपने इस पीस को रखना है। देखिए ये फ्यूजिंग वाला पार्ट ऊपर रहेगा और जो फैब्रिक वाला पार्ट है वो मेन फैब्रिक के ऊपर रहेगा। तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे के फेस करते हुए हमें इस तरह से जो मिड पॉइंट है दोनों का वो मिड पॉइंट हमें मिलाना है। और ऊपर से ये जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था इसमें, तो ये हाफ इंच हमारा ऊपर साइड को ही रहेगा और यहाँ पे हम इसे ऑल पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि ये सिलाई करते टाइम हिले ना। तो यहाँ पे इसमें मैंने ऑल पिन लगा दी है। अब इसी शेप में जो मैंने शेप दी हुई है यहाँ पे वी शेप, इसी शेप में हमें इसमें सिलाई भी रख लेनी है। तो देखिए इसे मैं पहले अच्छे से ऑल पिन से यहाँ पे सिक्योर कर लेती हूँ। और अब यहाँ पे ये जो हमारा वी शेप है इसी के ऊपर हमें इसमें सिलाई रखनी है। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से इसमें मैंने यहाँ पे पूरे में ये सिलाई रख दी है। देखिए बिल्कुल मिलाते हुए इसे हमें रखना है। और अब देखिए यहाँ पे मैंने ये पूरे में सिलाई रख दी है। अब हम इसके बीच में पूरे में एक कट लगाएंगे और ध्यान रहे हमारी जो सिलाई है वो बिल्कुल भी कटनी नहीं चाहिए, वरना तो ये ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमें यहाँ पे बिल्कुल कॉर्नर तक ये कट लगा लेना है यहाँ पे। और अब कट लगाने के बाद ये जो पीस है इसे हमें रॉन्ग साइड को टर्न कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। और टर्न करने के बाद ये हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। अब देखिए जो पट्टी हमने यहाँ पे रॉन्ग साइड को टर्न करी है इसे हमें इस तरह से ओपन करके यहाँ ऊपर से ये देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हम पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे और यहाँ ऊपर से इसमें पूरे में टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो यहाँ पे इसमें मैं इस तरह से पूरे में टॉप स्टिच भी लगा लेती हूँ, इससे आपकी फिनिशिंग जो है वो अच्छी आती है। तो यहाँ पे हम इसमें पूरे में ये टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे इसमें मैंने ये पूरे में टॉप स्टिच लगा दी है और अब ये हमारा रॉन्ग साइड से कुछ ऐसा दिख रहा है और राइट साइड से कुछ ऐसा दिख रहा है। देखिए ये देख सकते हैं आप। और अगर आप चाहें तो आप यहाँ पे ये जो साइड से ओपन है इसमें आप सिलाई भी लगा सकते हैं या फिर आप इसमें तुरपन भी कर सकते हैं। तो अभी देखो अब हमें फ्रंट वाले पार्ट को इस तरह से रखना है और इसका हम शोल्डर ज्वाइन करेंगे। कॉलर हमें बाद में बनाना है तो पहले हम इसके शोल्डर ज्वाइन करेंगे। तो देखिए ये राइट साइड है, ये रॉन्ग साइड है कपड़े की। तो कपड़े की राइट साइड के ऊपर ही हमें अपने बैक वाले पार्ट को इस तरह से रखना है और दोनों के शोल्डर बिल्कुल मिलाते हुए इस तरह से रखना है। और यहाँ पे हम इसमें सिलाई लगा के दोनों साइड के जो शोल्डर हैं वो ज्वाइन कर लेंगे। तो चलिए इसमें हम फटाफट से एक सिलाई लगा लेते हैं। और इस पर जो मैं कॉलर बनाने वाली हूँ ना, इस पर मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बनाई हुई है ऑलरेडी, तो वो भी मैंने अपलोड कर दी है। अगर आपने नहीं देखी तो जल्दी से जाके पहले वो देख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए शोल्डर मैंने ज्वाइन कर दिए हैं और अभी मैं इसका कॉलर रेडी कर रही हूँ और इस पर मैंने डिटेल वीडियो बना दी है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप जाके देख सकते हैं।
तो यहाँ पे हमारा जो कॉलर है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो इस कॉलर की वीडियो तो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो की, जैसा कि मैंने आपको बता दिया पहले भी। तो चलिए अब इसके स्लीव्स रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक स्लीव ले ली है, ये हमने एक फोल्ड करके रखी हुई है, सेम इसी तरह से फिर हम दूसरी स्लीव भी बना लेंगे। तो देखिए साइड से जो हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है यहाँ पर हम एक कट लगा लेंगे और यहाँ से पीछे को ही हमें यहाँ पर फाइव नंबर की सिलाई लगा के इसमें गैदर्स देने हैं। तो चलिए पहले हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं। देखिए साइड से हमें one point two five inch लगभग मार्जिन छोड़ते हुए ही इसमें सिलाई लगानी है फाइव नंबर वाली, जिसमें हमें गैदर्स आएंगे। ये देखिए, और यहाँ दूसरी साइड से भी हमें one point two five inch लगभग छोड़ देना है क्योंकि ये हमारा मार्जिन में जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसमें सिलाई लगा दी है देखिए, और यहाँ पे इस तरह से धागे को खींचते हुए आप अपने अकॉर्डिंग अपनी जो गैदर्स हैं उनको एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इस तरह से धागा खींचते हुए मैंने इसमें गैदर्स दे दिए हैं। अब इसे हम मेज़र करेंगे तो ये हमारा मार्जिन दोनों साइड से छोड़ते हुए दस इंच आना चाहिए। तो देखिए साइड से मार्जिन छोड़ते हुए ये हमारा दस इंच लगभग आ गया है। अब हम इसमें कफ लगाएंगे। तो कफ बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पीस लिया हुआ है, देखिए इसकी लेंथ मैंने ली है छः इंच और विड्थ मैंने ली है बारह इंच। और यहाँ पे फ्यूजिंग पेपर मैंने लिया है, देखिए इसकी लेंथ और विड्थ कितनी ली है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो लेंथ मैंने ली है पाँच इंच और विड्थ मैंने ली है ग्यारह इंच। अब इसे हमें अपने फैब्रिक के ऊपर रखना है, यानी कि इस कपड़े के ऊपर रखना है। चारों साइड से हमारा हाफ हाफ इंच लगभग एक्स्ट्रा होना चाहिए। तो ये देखो इस तरह से एडजस्ट करके इसमें हमें यहाँ पे अच्छे से आयन कर लेना है। तो देखिए आयन करके मैंने इसे रख लिया है और चारों साइड से इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक बचा हुआ है। सेम इसी तरह का एक पीस हमने और कट किया हुआ है, देखिए ये सेम इसी के बराबर है। और अब मैं आपको बताती हूँ इसे हमें स्लीव्स में किस तरह से लगाना है। तो देखिए यहाँ पे ये जो फ्यूजिंग वाला पार्ट है ये हमारा ऊपर साइड रहेगा, यानी कि देखिए स्लीव्स को हमें इस तरह से रखना है। ये स्लीव्स की राइट साइड है, यानी कि कपड़े की सीधी साइड है और ये रॉन्ग साइड है। तो कपड़े की सीधी साइड के ऊपर हमें अपने फ्यूजिंग वाले पार्ट को रखना है, यानी कि जो फ्यूजिंग वाला पार्ट है वो ऊपर साइड रहेगा। ये देखिए, और यहाँ पे दोनों की जो राइट साइड है वो एक दूसरे की ओर फेस करते हुए ही हमें रखनी है। ये देखिए इस तरह से, और यहाँ पे बिल्कुल मिलाते हुए रखना है और यहाँ ऊपर से हमें इसमें सिलाई लगानी है। अब देखिए इसी तरह का जो मैंने एक पीस और कट किया है इसे भी हमें इसी के साथ स्टिच करना है। तो ये किस तरह से करना है वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए ये सीधी साइड है कपड़े की और ये कपड़े की रॉन्ग साइड है। तो कपड़े की सीधी साइड के ऊपर ही हमें अपने स्लीव्स को रखना है। देखिए स्लीव्स का जो रॉन्ग वाला साइड है वो हम इसके ऊपर रख देंगे, ये देखिए इस तरह से। तो अब हमें इन तीनों पार्ट्स को इस तरह से मिलाते हुए रखना है और यहाँ पे सिलाई रख लेनी है। तो चलिए इसमें हम सिलाई रख लेते हैं। और ये देखिए ध्यान रहे ये हमारे राइट साइड से ही हमें रखना है फ्यूजिंग वाले पार्ट को। तो इस तरह से रखते हुए इसमें हमें सिलाई रख दी है देखिए, और यहाँ पे ये तीनों पार्ट्स इसमें अटैच हो गए हैं। अब जो बीच में हमारी स्लीव है, ये देखिए दोनों फैब्रिक के बीच में जो हमारी ये स्लीव है, इस स्लीव्स को हमें यहाँ पे इस तरह से साइड को करना है और ये जो दोनों पीस हैं इन दोनों को आमने सामने इस तरह से रखते हुए यहाँ पे ये देखिए, इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए रखना है और यहाँ पे सिलाई रख लेनी है और जो साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा वो हम बाद में कट कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे मैंने ये सिलाई रख दी है और साइड से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो भी मैंने यहाँ पे कट कर दिया है। अब हम इसे इस तरह से ओपन कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से इसे मैंने ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे हमारी जो स्लीव है वो बिल्कुल रेडी हो गई है। देखिए, रॉन्ग साइड से भी बहुत अच्छी फिनिशिंग इसमें आ गई है और यहाँ पे राइट साइड से भी अच्छी फिनिशिंग आ गई है। सेम इसी तरह से दोनों स्लीव हमारी रेडी हो गई हैं। अब मैं आपको बताती हूँ इसे हमें किस तरह से अपने टॉप पार्ट में अटैच करना है। तो देखो यहाँ पे ये फिनिशिंग के साथ रेडी हुई है। अब हमें अपने टॉप पार्ट को इस तरह से ओपन करके रखना है। देखिए, और ये हमारा बैक पार्ट है, ये फ्रंट वाला पार्ट है। अब हम स्लीव्स को ज्वाइन करेंगे। तो देखिए स्लीव्स के मिड पॉइंट पे हमने जो कट लगाया है, इस कट से हमें यहाँ पे शोल्डर वाले पॉइंट को मिलाते हुए इस तरह से रखना है। और देखिए स्लीव्स में जो हमारा डीप वाला पॉइंट है, यानी कि जो हमारा डीप हमने फ्रंट के लिए कट किया था, ये हमारा फ्रंट की साइड ही आना चाहिए। तो इस तरह से रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। देखिए दोनों साइड से इस तरह से रखते हुए सेम इसी तरह से हमारा जो दूसरा स्लीव है इसे भी हम इसमें अटैच कर लेंगे। ये देखिए, तो चलिए फटाफट से इसमें भी हम सिलाई लगा के दोनों जो स्लीव्स हैं इनको अटैच कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने दोनों साइड से स्लीव्स को अटैच कर लिया है। ये देखिए यहाँ भी और दूसरी वाली स्लीव्स भी हमने यहाँ पे इस साइड से अटैच कर दी है। ये देख सकते हैं आप। और अभी देखो ये साइड से हमारी ओपन है, तो अभी हमें स्लीव्स को इस तरह से एक फोल्ड करना है और साइड से जो हमारी फिटिंग की सिलाई है, जो फिटिंग के निशान है, इसी के ऊपर हमें यहाँ पे बिल्कुल मिलाते हुए इसमें साइड से सिलाई रख लेनी है। और ये सिलाई हमें यहाँ तक ही रखनी है। देखिए जहाँ पे हमने राउंड हिप का निशान लगाया था, ये देखिए यहाँ पे तक हमारे राउंड हिप का निशान था, तो यहाँ पर तक ही हम इसमें सिलाई लगाएंगे। फिर यहाँ से नीचे को हमें यहाँ पे कपड़े को इस तरह से डबल फोल्ड करके इसमें सिलाई लगानी है अलग-अलग। ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया और ये बैक पार्ट, तो इसमें अलग-अलग हम साइड से सिलाई लगा लेंगे। देखिए हमने दू-, दूसरे साइड से यहाँ पे जो निशान लगाए हैं, यहाँ पे आपको अच्छे से समझ आएगा। तो यहाँ पे साइड से सिलाई लगाते हुए यहाँ पे हमारा राउंड हिप का निशान है, देखिए यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। फिर यहाँ से नीचे को हमने जो ये निशान लगाया है यहाँ तक हम एक फोल्ड करेंगे, उसके बाद एक फोल्ड और करना है और यहाँ पे साइड से इसमें सिलाई लगा देनी है। सेम इसी तरह से यहाँ पे डबल फोल्ड नीचे से भी हम कर लेंगे और इसमें भी हम पूरे में सिलाई लगा देंगे। तो चलिए साइड से भी सिलाई लगा लेते हैं और यहाँ पे नीचे से भी इसमें पूरे में सिलाई लगा लेते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और यहाँ पे हमारा ये जो टॉप है ये बिल्कुल रेडी हो गया है। इसकी कॉलर की वीडियो मैंने आपको बताया कि इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ये वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है। तो चलिए मिलती हूँ मैं आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.